डिजाइन सिंपल हो सकता है या फिर कॉंपलेक्स इसे पर्सनल होना चाहिए और इसमें होनी चाहिए एक फीलिंग जहां भी मेरी नजर पढ़ती है मुझे दिखते हैं पैटरंस, टेक्स्चर्स, हुज, कॉन्टोर्स और कलर्स लेकिन इन सबसे उपर मुझे दिखती हैं कहानिया वेटिंग टू बी टोल्ड हाई मैं हूं साकेट सेथी और मैं आपको लेकर चलूँगा एक डिजाइन इडवेंचर पर आपके फेवरेट सेलिबरिटीज के घरों और उनके परसनल स्पेसे में हम जाएंगे हर एक कोने में ये देखने के लिए कि वो एक्जाटली रहते कैसे हैं इतना ही नहीं बैक अट माई डिजाइन एचक्यू मैं आपके लिए डिजाइन और क्रिएट करूँगा सम्थिंग स्टानिंग जो इन ब्यूटिफुल स्पेसे से इंस्पायड होगा आज मैं डेली में हूँ और एक ऐसे शक से मिलने वाला हूँ जो सिर्फ अपने कपड़ों से ही माजिक क्रिएट नहीं करते बलकि अपने फ्लाक्शिप स्टोर से भी उन्होंने एक अलग दुनिया बनाई है आज मैं मिलने वाला हूँ साब बिसाची से उनके शानदार बुटीक पर ये है डिजाइन एज़ के कि अट वाला हूँ लॉग्ट अवाइड यू लॉग्ट आपर मैं इस्फाहान या ताशकंत या फिर किसी प्लेस में खड़ा हूँ यह सब आपने बनाया है आप यह जानते हैं कि मुझे बहुत पसंद है maximalism और अब तो यह मेरा obsession भी बन गया है मुझे अच्छा लगता है यह कि इसमें इक storytelling involved है अगर आप मेरे store में आएंगे अंदर जाते ही आप realize करेंगे कि उसमें natural light कोई नहीं है हमने इसारी natural light block कर दी है light के बारे में तो आप सही कह रहे थे ऐसा लग रहे है कि मैं एक अलग ही दुनिया में आपके दुनिया में हूँ और यह story काफी powerful है इसके बारे मैं क्या कहूँ यह दरसल है old world hypnosis और अगर आप इन tiles को देखें तो यह आई है राजिस्थान से यह commercial tiles है और हमने इन्हें hand painted करवाया है यह basically कजार है कजार dynasty से वो काफी इस्तमाल करते थे आर्टन क्राफ्ट को अगर आप किसी का शौक होता है और मुझे कपडों का ज्यादा शौक नहीं है you know I mean personal clothes आप जानते हैं कि आप क्या कह रहे हैं right absolutely वैसे मैंने प्रेस के सामने कई दपक आई है तो मुझे लगता है कि अगर आप किसी इंडस्री में successful होते हैं तो आपको उससे थोड़ा सा detachment र जानता हूं इंडस्री में कोई दोस्त नहीं है अम अलोना बैटके अपना खुद का गाम करता हूं I realize मुझे सबसे ज्यादा खुशी तब होती है जब मैं बिंगॉल में employment provide कर पाता हूं हम जो कुछ भी करते हैं वो सारा का सारा handcrafted ही होता है पिर जाए वो painting walls हो, art हो, mirrors की staining हो या साडियों की embroidery हो इससे काफी सारे लोगों को employment मिलता है अब इस furniture को देखे यह old furniture है इसे दर असल हमने रिडिजाइन किया है अगर आप पीछे देखें तो इसमें hand printed canvas है यह दर असल है hand block printed velvets है यह दर असल काथा है जिसे ब्रोकेट पर किया गया है यह सब कुछ handcrafted है इवन जो carpet हम खरीदते हैं वो दर असल hand dyed and bleached and hand dyed and over printed है जिससे उने मिलता है मेरे फादर बहुत ही गरीब फैमिली के थे वो refugee थे बंगलादेश से लेकिन मेरी मदर बहुत ही रिच फैमिली की थी वो दर असल थे राइस में लोनस As a middle class child मैं अच्छी अच्छी जगाँ पर जाना चाहता था लेकिन पैसों की दिक्कत होती थी तो मैं एक ऐसा store create करना चाहता था जहां लोग सिर्फ खरीदारी के लिए ना है मैं बोलता हूँ कि आप खरीदारी के लिए मता है या आप देखिए मेरे store को मैं कुछ ऐसा create करना चाहता हूँ जो inspire करें इंडिया के लोगों को खास करके young generation को क्योंकि मुझे लगता है वो काफी चीजों से कटे हुए है जैसे की good music, good literature और यह जगा दरहसल inspiration है उन students के लिए भी जो यहाँ पर आते हैं बहुत से लोग नहीं जानते के कौन है असली सब्बे साची यह दर असल ऐसा है कि आप जैसे मेरे घर में आ रहे हैं हलाकि आप मुझे यहाँ नहीं पाएंगे लेकिन आप मेरे कुछ हिस्सों को यहाँ देख सकते है मैं इसे कुछ इस तरह से personal बनाने की कोशिश की है यह व इस तरह से आप मुझे लगा जैसे मैं ठहर गया और फिर आप मुझे इस रेगिलर मोमेंटम में वापस लेकर आए जहां मैं आपको जान रहा हूं और फिर से मैंने कुछ ऐसा देखा कि मैं हैरान रह गया लेकिन इससे पहले कि मैं यह experience करूँ मैं अच्छे से समझना चाहता हूं मैं थोड़ी दीर रुकना चाहता हूं और उपर जाकर मुझे जो experience होगा उसके लिए मैं खुद को त्यार कर लगा दूँ मैं अब मुझे लग रहा है मुझे लग रहा है कि मैं एक अलग वर्ल में जा रहा हूं और यह अच्छी बात है कि हर चीज इतनी accessible है आप इसे touch और feel कर सकते हैं और lighting यहां पर एक incredible story create कर रही है लाइटिंग की बारे में कमाल की बात बताता हूं तो मेरे जो HR है उन्हें बहुत दिक्कत होती है एक ऐसा बंदा ढूंड़ने में जो इन लाइटों को साफ कर सके तो फिर हमने सोचा कि क्लीनिंग सर्विस बालों से करवाए क्योंकि इसमें बहुत सारा brass का काम है मुझे आ फिल्टर किसी चीज़ को देखने का नजरिया बदल देता है यूरो आप पुराने जमाने में चले जाते μέ अगर आप किसी ऐसी चीज को देखें, मैंने तांजोर्स पहले भी देखे हैं, तो मैं जानता हूँ कि उनमें डेप्थ होती है, लेकिन यहां तो गौमाता में एक्स्ट्रीम डेप्थ है, और सारे गौड्स और गौड़ेसेस की डीटेल्स काफी एक्स्कुजिट है, मैंने सा साथ ही सही प्राइस का इंतजार करना पड़ता है, लेकिए एक खरीदते बगत आपको ध्यान रखना होता है, नेगोसिएशन के अगर आप दिखाएंगे कि आप ज़्यादा डेस्परेट है, तो चीज़ें बहुत ज़्यादा महेंगे बढ़ाएंगी, क्योंकि और कई मिल गया है, और इन्होंने यहाँ पर क्या किया है, इन्होंने ऐसी टाइल्स ली हैं, जो अराम से मिल जाती है, लेकिन इन्होंने टाइल्स को पेंट से पुराना कर दिया है, और अगर आप इस लुक को और ग्लामरस बनाना चाहते हैं, तो ये intense chandelier लगा लीजिए, जो टाइल जो काफी slim-lined हैं, और ये काफी different है, scale और details में, आप इन्हें column के साथ रख सकते हैं, for example, लेकिन मुझे लगता है कि ये idea इसलिए काफी अलग है, क्योंकि इन्होंने काफी reasonable cheap fabric use किया है, और इसे सजा कर एक detailed teclado wall बना दी है, इसमें ज़्यादा पैसे खर्ष नहीं होते हैं, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि ज्यादा expensive लगे, तो आप इसे किसी expensive चीज के साथ combine कर सकते हैं, और इससे वो contrast create होता है, जो यहाँ आने वालों को जबरदस्त experience देता है. वाओ, क्या थरीका है किसी चीज को display करने का, I think debt एक कमाल का idea है, देखी, clothing के साथ एक चीज होती है, खासकर जब आप handicraft के साथ काम कर रहे होतों, आपको, इन्हें respect देना होता है, almost like museum quality display देना होता है, क्योंकि जब इन्हें वो respect मिलते हैं, जो deserve करते हैं, तो लोग art and craft को respect करने लगते हैं, मुझे बहुत सारी चीजों से दिक्कत है, I mean, सबसे पहले change, मैं जानता हूँ के chain is the only constant, I don't know, मैं आपको अपनी personal बात बताता हूँ के, जब मैं किसी जगह पर जाता हूँ, और मैं किसी hotel में check-in करता हूँ, तो जब मैं दुबारा वहाँ जा क्योंकि हम लोग सर्फ कर रहे हैं, चैनल्स, we are skimming through things, मुझे रखता है हम लोगों की insecurity से काफी पैसा कमा सकते हैं, that's true, क्योंकि इसके लिए आप कुछ बेश नहीं पाएंगे, तो वो खरीदारी नहीं करेगा, वो बार बार आकर चीजे खरीदेगा और और उतने ही ज़्या तो उन्हें एक sense of identity मिलती है, चाहे वो कंगना हो, दिपिका हो या भी पाशा, क्यों हमेशा center-part hair करती है, एक बिंदी लगाती है, साथ में मोगरा और साड़ी पहनती है, ज्यादा तर लड़कियां जो बॉलिवुड में मेरे कपड़े पहनती है, वो सारे बॉलिवूड आर And I think, वो लोग जो खुद को लेकर confident महसूस करते हैं कि वो कौन है, वो evolve हो गया है, accept करने के लिए इंडिया को कि वो कैसा था? चलिए, कपड़ों की तो काफी बात हो गई, अब मैं आपको नए वेंचर पर ले जाता हूँ, जो है जूल्री. जूल्री और इसके लिए आपके पास एक अलग सेक्शन है? या, यह बिलकुल ही पर है, आएए. वाउ. वाउ, आपने तो जूल्री के लिए एक बिलकुल अलग रूम बना कर रखा है. येस. पर एक अलग रूम क्यों? देखिए, बिलकुल नई आइडेंटिटी है यह. और मैं चाहता था कि ये तोड़ा सा इंटमिट लगे है. और ये जो फरनीचर आप देख रहे हैं, ये आपको बागी किसी जूल्री स्टोर में देखने वाला नहीं है. क्योंकि ये one-of-a-kind pieces हैं और ये सारे अपनी तरगे. आइनो क्या सारे pieces डिफरेंट हैं, कोई भी दो ऐसे नहीं हैं जो एक जैसे लगे. ये सारे assembled हैं, इन में से कुछ पैरिस की flea market से आएं, दो टबबे Great Eastern store से आएं. मैंने जूल्री बनाना शुरू किया इन Instagram pictures की वज़े से, और WhatsApp पर जो display pictures होती हैं उनकी वज़े से, वो काफी सारी brides के लिए groom से ज्यादा ज़रूरी हो गई हैं. और मुझे लगता है कि आप अपनी Instagram pictures और अपनी WhatsApp displays में आप जैसे नजर आते हैं, उससे पता चलता है कि आपका brand है, उसकी choice कैसी है, और मैंने देखा है कि ज्यादा तर pictures जो है, वहाफ होती है, उनमें कपड़े ज्यादा नहीं दिखते हैं, लेकिन खराब jewelry काफी नजर आत लेकिन सचा ही है कि बहुत से लोग यह नहीं जानते कि मैं इस business में भी रह चुका हूँ, मैं costume jewelry कर रह था, और तम मेरी मुलाकात हुई Koina, Mitra और Bipasha से, यहाँ Calcutta में, वैसे मुझे काफी knowledge है jewelry की, और मैं कोई jewelry महीं हूँ by birth, और सच कहूँ तो मैं ज्यादा नहीं I mean किसी को उसके बारे में पता ही नहीं था, अनुष्का बहुत डरी हुई थी इस बात को लेके कि लोगों को मालूम चल जाएगा उनकी शादी के बारे में, वो इसे बहुत हाशा शाफेयर चाहती थी, हमने सब से चिपा के रहा और हमने बना दी एक code names, I think अनुष्का के ल इसलिए लगना चाहती हूँ, I want to pay homage to my roots, जहां से मैं आई हूँ, तो इसलिए मैं पहनना चाहती हूँ पहाडी नथ, यह बहुत important part है उनके culture का, और यह हमारी jewelry का भी एक बहुत important icon है, right सागे चलिया मैं आपको दिखाता हूँ, वो जगाज यहां यह सब खत्म होता है, यह छोटी सी चेर, इस चोटी सी चेर में ऐसी क्या खास बात है, देगे होता क्या है, जब bright तयार हो जाती है, तो वो यहां आके बैठती है, फिर हम उसे jewelry पहनाते हैं, और जब उसका सर ढखा जाता है, तो मैं notice करता हूँ कि उनके parents के आखों में नमी होती है, जो माता पिता हैं लड़की, उनके आखों में आसू होते हैं, क्योंकि वो जानते हैं कि उनकी बेटी जाने वाली है, और जो हम करते हैं, उसका कमाल यहां नजर आता है, वो चीज हिट क जाते हैं, चलिए अब आप मूह में बीटे की, नौ यह तो मुझे जैसा मैंने कहा था, एक classic British hotel की lobby जैसा लग रहा है, यहां, मुझे लगता है, एक चीज जो आपने इस्टाबिश किया है, जो बहुत कमाल किया है, वो यह कि मैं एक स्टोर में नहीं हूँ, आपने यहां ए यह देखने में काफी familiar लग रहा है, ओके तो मुझे पता है, यह क्या है, यह दिपिका की dresser राइट, जो उन्होंने पहनी थी, यह दर असल एक book से inspired है, जो मैंने बच्पन में पढ़ी थी, Mr. Galliano Circus, तो यह एक circus stripe है, और साथ में है यह trapeze artist's tinsel, लेकिन इसे severe blouse में convert किया ग आप इसे, इस clutch और belt के साथ use कर सकते हैं, यह बहुत यह rate है, मगर फिर भी retro है, amazing आप अपने काम को इतना time देते हैं, यह कमाल की बात है, इसमें एक sense of perfection है, आप अपनी personal life में क्या करते हैं, क्या आपके पास बिलकुल भी time होता है? क्या बाकए मेरी personal life है? The answer is no, and I'll tell you why, देखिए बहुत ही छोटी सी life है हमारी, और कई बार आप चाहते हैं कि आप कुछ कमाल का काम छोड़के जाएं अपने पीछे, आपको पता होना चाहिए कि आप personal sacrifice के बिना यह नहीं कर सकते हैं, I'm not a great friend, मैं शायद relationship में भी उतना अच करता हूँ, यह सोचने में कि मुझे आगे क्या करना है अब? That's one really lucky viewer. Finally, इसे wall पर लगा दिया जाता है, carpet के साथ और इसे एक frame भी दिया जाता है और यह काफी अच्छा लगता है. एक और कमाल की tip है अपनी artwork story को और authentic बनाना, जो मैंने यहाँ सबसाची store में देखी है और मुझे इस look की सबसे अच्छी बात यह लगी, कि आप flea market से artworks ले सकते हैं, और उसमें एक framing detail अड़ कर सकते हैं, लेकिन अगर आप थोड़ा पास से देखेंगे, तो इन में से कुछ असली photographs हैं, और photographs जो पुरानी हो चुकी हैं, तो आप एक personal touch डाल सकते हैं अपने खुद की photograph से, और अपनी art story बना सकते हैं, और आप जैसी चाहें वैसी story बना सकते हैं, अगर आप इसे और ज़्यादा intense और warm बनाना चाहते हैं, तो आप wall पर carpet story को continue कर सकते हैं. सबसाची के world से काफी inspire होने के बाद, हमने decide किया कि हम कुछ नया करेंगे, तो हम निकले design HQ से बाहर और पहुँच कई सीधा store में. सबसाची के aesthetics पर based कुछ themes और elements को देखेंगे, जिनने आप खुद अपने DIY project के लिए use कर सकते हैं. For example, हो सकता है आपको सही तरह की lighting, सही तरह की carpets, या seating या फिर artwork चाहिए हो, मैं आपको बताऊंगा कि ये एक एक करके कैसे करना है. सबसाची का vintage glam look दो चीजों पर depend करता है एक story बनाने के लिए. एक है wall का treatment, ornamentation और embellishment, और दूसरा उस पर जो lighting होती है. लाइटिंग के लिए जब आप एक period chandelier लेते हैं, तो आप दो criteria देखते हैं. पहला color और दूसरा scale. इस particular case में मेरे पास एक standing chandelier है, जो कि अपने आप में एक focus element है. आपको इसके साथ किसी और चीज की ज़रुवत नहीं है. लेकिन अगर scale एक issue है, तो आप दूसरे colors और pairing chandeliers भी देख सकते हैं, जैसे की इनके store में है. कई ऐसे clues हैं, जिनसे आप सबसाची जैसी art story develop कर सकते हैं. For example, अगर बात आती है सही तरह की art choose करने की, तो ये राजा रवी वर्मा से inspired prints हैं, और इनमें एक particular detail है, जो अगर आप pick करते हैं, तो आपको इसी तरह का look मिलेगा. तो आप देख सकते हैं कि यहाँ jewelry की एक ornamental embellishment है, for example, या एक fabric story है, जो उसे और real बना देती है. एक बहुती clever और impactful design innovation जो मैंने सबसाची store में देखी, वो थे carpets. Now traditionally, आप carpets को floor पर रखते हैं, लेकिन इन्होंने क्या किया? इसे wall पर लगा दिया. यह बहुती अच्छा तरीका है, wall में थोड़ी सी warmth अड़ करने का और floor को खाली छोड़ने का. और मुझे लगता है, यह एक बहुती अच्छा idea है, जो कोई भी use कर सकता है, अगर वो art या sculpture को highlight करना चाहें, या सिर्फ wall पर थोड़ी सी warmth लाना चाहें. और चली अब बात उस furniture की कर लेते हैं, जो इसे एक particular सबसाची लुक देता है. पीसिज हमेशा English या French classical inspired seating होते हैं, और साथ ही आप fabric story भी बताते हैं. एक particular तरीका होता है, जिससे fabric story बताई जाती है. आप या तो एक tone या tone fabric story सुनाते हैं, या यही story आप contrast से भी कर सकते हैं. ये सबसाची के rule का extension नहीं है, लेकिन एक general rule है. वो ये की traditional Indian handicrafts use कीजिए furniture बनाने में. For example, ये coffee table. इसमें आप traditional inlay work use कर सकते हैं एक ऐसा piece create करने में, जो seating के साथ अच्छा लगेगा. सबसाची के magic को और अच्छे से समझने पर आपको ये realize होगा कि ये arts और sculpture पर काफी depend करता है. अपनी story में culture को represent करने का तरीका है एक ceramic story. आप ceramic plates को vertically एक surface पर इकठा कर सकते हैं और उन्हें एक console या एक table की horizontal surface पर ला सकते हैं. जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं और इस look को finish करने के लिए एक और sculpture अड़ कर सकते हैं उसके ठीक सामने. और अब हम episode के उस part में आ गए हैं जहाँ एक lucky viewer को एक gift मिलेगा और इस case में ये सब्वेसाची की तरफ से है और ये है उनका incredible embroidered clutch आप में से एक lucky viewer के लिए. उमीद है आपको सब्वेसाची की incredible और intense दुनिया देखने में उतना ही मज़ा आया होगा जितना की मुझे आया. I'll see you again soon. Till then, आबार देखा हावे.